How to earn 10 to 15 lakhs per annum as a Java full stack developer. Guys, आप सबको भी ये ऑलमोस्ट पता है कि अगर आप Java full stack developer बन जाते हो या Java full stack developer के स्किल सेट को सीख लेते हैं तो 10 से 15 लाख का पैकेज मिलना it's not a big deal. IT industry के अंदर इतना पैकेज आपको मिल जाता है अगर आप अच्छे से फोकस करके सब्जेक्ट्स को, टॉपिक्स को एकदम अच्छे से पढ़ाई कर लेते हैं, सीख लेते हैं, काम करना आपको आ जाता है उन टेक्नोलॉजीज के ऊपर, तो 10 से 15 लाख का पैकेज इजीली मिल जाता है, राइट। सो अब बात यह करते हैं कि Java full stack developer होता क्या है, क्योंकि as an beginner whenever you are starting your career, या फिर आप let's say कि आप किसी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे थे या कुछ ऐसा कर रहे थे जिसकी वजह से बीटेक एमसीए के बाद आपके करियर के अंदर एक लंबा गैप हो चुका है, and then what now you are thinking कि let's come back to our own field, our previous field, previous field in the sense कि आफ्टर बीटेक एमसीए आप क्या करने वाले थे उसमें आना है। तो अब आपके लिए बहुत सारे टॉपिक्स आने लगते हैं, बहुत सारे सजेशंस आने लगते हैं कि ये पढ़ लें तो Java full stack developer बन जाएंगे, सॉफ्टवेयर इंजीनियर बन जाएंगे, वो पढ़ लें तो, जैसे फॉर एग्जांपल कि हम यूआई यूएक्स पूरा पढ़ लें, सर्वर साइड कंपोनेंट्स पढ़ लें, या फिर हम डेवॉप्स के भी टूल्स पढ़ लें, तो अगर ये सब कुछ हमको अच्छे से आ जाता है तो लोग बोलते हैं कि आप Full Stack Developer बन जाते हो। लेकिन आपको यह समझना होगा कि राइट इन the beginning में is it possible to learn all these things? What I say it is quite difficult right in the beginning कि सब कुछ सीख के, और बस सीखना ही नहीं है, आपके साथ एक टाइम का कॉन्स्ट्रेंट है कि इतने टाइम के अंदर ही पढ़ना है, because आपको जल्दी से जल्दी जॉब भी लेना है, राइट। तो उस टाइम कॉन्स्ट्रेंट के अंदर सीख के जॉब लेना है एंड उस जॉब के अंदर आपको सक्सेसफुली अपने परफॉर्मेंस को प्रूव भी करना है, तो ये थोड़ा सा चैलेंजिंग काम हो जाता है। तो इसमें जाने से पहले हम लोग ये पहले डिस्कस करते हैं कि as an Java full stack developer, हम Java Full Stack Developer किसको बोलते हैं। तो से फॉर एग्जांपल कि अगर आपको यूआई यूएक्स का नॉलेज बहुत अच्छा हो है और सर्वर साइड या फिर बैकएंड टेक्नोलॉजीज का नॉलेज थोड़ा कम है, तो क्या हम उसको Full Stack Developer बोलेंगे? ऑफ कोर्स अगर इंडस्ट्री की बात करें, IT industry की बात करें, तो ऐसे Full Stack Developer भी हैं, राइट।
अब दूसरा एक और Full Stack Developer है, जैसे फॉर एग्जांपल जिसको कि सर्वर साइड का बहुत अच्छा नॉलेज है और यूआई यूएक्स का थोड़ा कम नॉलेज है, तो क्या हम उसको Full Stack Developer बोलेंगे? ऑफ कोर्स वो भी एक Full Stack Developer है। एट द सेम टाइम आपके पास एक और Full Stack Developer आ जाता है जो है जिसको सर्वर साइड का, सर्वर साइड टेक्नोलॉजीज फ्रेमवर्क का बहुत अच्छा नॉलेज है, at the same time UI UX का भी उसको बहुत अच्छा नॉलेज है, डेवऑप्स टूल्स के बारे में भी उसको मतलब ठीक ठाक आइडिया है। क्या वो Full Stack Developer है? यस, ये भी एक Full Stack Developer है, आइडियल Full Stack Developer इसको भी बोलेंगे। लेकिन अब बात यह आती है कि as an beginner whenever you are starting your journey, तो आपको इन तीनों में से कौन सा Full Stack Developer बनना है? Because कि अगर आपका सिलेक्शन राइट नहीं होगा, if you are not selecting the right path, right learning path, then ज्यादातर चांसेस ऐसा है कि शायद आपकी पढ़ाई बीच में रुक जाएगी और जैसे प्रीवियस में आपने अनसक्सेसफुल अटेम्प्ट्स किए हैं वैसे ये भी बीच में रुक जाएगा और आपको फिर समझ नहीं आएगा कि क्या करें और कैसे करें, राइट? तो उसके लिए हम लोग एक एग्जैक्ट लर्निंग पाथ डिस्कस करेंगे कि क्या करके कितने टाइम के बीच में किन किन टॉपिक्स को, टेक्नोलॉजीज को पढ़ के हम अच्छे से एक 10-12 लाख 15 लाख के पैकेज तक का एक प्रॉपर एमएनसी के अंदर जॉब ले सकें और वहां पे हम सक्सेसफुली अपने आप को परफॉर्म कर सकें। अब यहां पे इन तीनों में से मैं सेकंड ऑप्शन को ज्यादा प्रेफरेंस करता हूं कि if you are becoming a Java full stack developer, तो सबसे पहला आपको करना यह है कि आपको server side technologies plus framework को अच्छे से पढ़ लेना है। अगर आप इसको अच्छे से पढ़ के एंड then UI UX का उतना नॉलेज रखिए जिससे आपका काम चल जाए। मतलब काम चलने का क्या मतलब है कि अगर आपकी कंपनी में कोई ऐसा काम आ जाए यूआई यूएक्स से रिलेटेड, तो आप उस काम को थोड़ा टाइम जरूर लगे लेकिन आप उसको कर लें कम से कम, राइट? ऐसा नहीं हो कि आप एकदम मना कर दें कि नहीं नहीं मुझे तो ये एकदम नहीं आता है, right? So that won't be a right approach. Clear है? अगर इतना आप कर लेते हैं, डेवऑप्स के भी थोड़े थोड़े टूल्स आ जाते हैं आपको, तो ये अप्रोच आई थिंक सही होगा, राइट? अब इस अप्रोच को करने के लिए मतलब मैंने क्या बोला कि एक सर्वर साइड टेक्नोलॉजीज को अच्छे से कर लें, यूआई यूएक्स को मतलब ठीक ठाक आइडिया हो जाए आपको, जिससे कि आप अपना छोटा मोटा काम कर लें, जिससे कि आपके जॉब में कोई बेसिकली प्रॉब्लम ना आए। तो इस पर्टिकुलर का हम लोग आज लर्निंग पाथ इसके अंदर डिस्कस करेंगे कि क्या-क्या लर्निंग पाथ होना चाहिए। अब देखिए, as an full stack developer एक बात तो क्लियर है कि आपको डेटाबेस के नॉलेज अच्छे से होना चाहिए।
राइट। डेटाबेस का नॉलेज का मतलब कि जैसे आरडीबीएमएस में हम बात करें, माईसीक्वल एंड ओरेकल का ठीक-ठाक नॉलेज होना चाहिए, because ज्यादातर केसेस में as an full Java full stack developer आपको ये रिक्वायरमेंट आएगा कि आप अपने डेटाबेस से इंटरैक्शन के लिए कुछ क्वेरीज लिख रहे हैं, कुछ, अ, डेटा को फेच कर रहे हैं। सो एट that time, मतलब not as an DBA, but आपको उतना नॉलेज चाहिए डेटाबेस की कि जहां पे कुछ क्वेरीज लिख सकें, कुछ सब क्वेरीज लिख सकें, जहां पे कुछ पीएल सीक्वल के कोड लिख सकें या समझ सकें जो ऑलरेडी लिखा हुआ है, तो इतना नॉलेज आपको चाहिए। अगर हो सके इसमें आपके लिए पॉसिबल है, पॉसिबल इन द सेंस कि अगर आपको लगता है कि नहीं और थोड़ा सा हमको डेटाबेस के अंदर पढ़ना चाहिए, तो थोड़ा नो सीक्वल के मोंगो डीबी एंड ऑल को थोड़ा सा पढ़ लीजिए, जिससे आपको आइडिया हो जाए, वो आपके जॉब लेने के चांसेस को थोड़ा ज्यादा इंक्रीज करेगा, राइट। अब हम बात करते हैं टेक्नोलॉजीज में, जावा रिलेटेड क्या-क्या टेक्नोलॉजीज अपने को अच्छे से सीखना और समझना चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट और इन डेप्थ आपको जो पढ़ना है which is core Java, right. Core Java के अंदर आपको ज्यादा टाइम दीजिए, क्योंकि इसी के बेसिस पे आगे के सारे टेक्नोलॉजीज एंड फ्रेमवर्क्स बेस्ड होंगे। अगर ये आपको अच्छे से समझ में आता है तो आगे की चीजें काफी आसान हो जाती हैं, आगे की टेक्नोलॉजीज काफी आसान हो जाती है। अब जैसे Core Java में क्या-क्या हमको बहुत अच्छे से पढ़ना चाहिए, तो जैसे फॉर एग्जांपल आपको एक्सेप्शन हैंडलिंग अच्छे से पढ़ लो, लैंग पैकेज अच्छे से पढ़ लो, मल्टी थ्रेडिंग के कॉन्सेप्ट्स आप अच्छे से पढ़ लो, कलेक्शन फ्रेमवर्क अच्छे से पढ़ लीजिए, जेनेरिक्स आप एकदम बढ़िया तरीके से कर लीजिए, राइट। स्ट्रीमिंग एपीआई Java 8 का कर लीजिए, लैम्डा एक्सप्रेशन कर लीजिए, राइट, फंक्शनल इंटरफेस कर लीजिए, Java 9 के फीचर्स पढ़ लीजिए, इन सारी चीजों को बहुत अच्छे से कर लीजिए। एक बार जब आपका ये कंप्लीट हो जाता है तो Core Java के बेसिस पे start practicing something logical questions. Logical questions usually जैसे कि आपके बीटेक के सी या सी प्लस प्लस या जावा का जो भी आपके कोर्स के अंदर सिलेबस होगा तो उसका लैब होता है आपका, राइट। इन लैब बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं, राइट। उसको ट्राई करिए कि Core Java में सॉल्व करने का, राइट। एंड then थोड़ा सा उस पर आप डेटा स्ट्रक्चर वगैरह कलेक्शन में जो कि कवर हो जाता है तो उसको थोड़ा सा अच्छे से आप देख लीजिए, so that will be more than enough. इसको करने के बाद अब आप थोड़ा जेडीबीसी पे फोकस कर लीजिए। जब आप जेडीबीसी को थोड़ा प्रॉपरली पढ़ लेते हैं तो एटलीस्ट इससे यह हो जाता है कि जब आप हाइबरनेट फ्रेमवर्क पढ़ेंगे तो वहां पे आपको काफी हेल्प मिलता है। इससे आपको समझ में आता है कि हम डेटा कैसे फेच कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, हाइबरनेट का क्या बेनिफिट है, कैसे, राइट। अब जब आप जेडीबीसी पढ़ रहे होंगे तो आपको डेटाबेस वाला नॉलेज यहां पे प्रॉपरली काम आएगा। Once JDBC is completed, then अब आप सर्वर साइड टेक्नोलॉजीज में लाइक सर्वलेट एंड जेएसपीज को तरीके से कर लीजिए। Servlet JSP, I will not say कि एवरी इंटरव्यू में ये आपसे पूछा जाएगा, लेकिन ये जरूर है कि जो भी आप वेब बेस्ड फ्रेमवर्क्स पढ़ेंगे उसके अंदर इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहेगा। चीजें समझ में आएंगी या नहीं आएंगी, अगर आपको अच्छे से सर्वलेट जेएसपी आता है तो वहां पे काफी कुछ आपके लिए आसानी हो जाती है। सर्वलेट जेएसपी के ऊपर ही कुछ आप डिजाइन पैटर्न्स को इंप्लीमेंट कर लीजिए, जैसे कि एमवीसी वगैरह को आप प्रॉपरली कर लीजिए, जिससे कि थोड़ा एक आपको आइडिया हो जाता है। एक प्रोजेक्ट यहाँ पे छोटा सा अगर हम कर लेते हैं, so that will be far better for you and that will be even really good for your resume, your profile और your interview. Technology जब एक बार आपका कंप्लीट हो गया, then we are coming to the framework. जब हम फ्रेमवर्क में आते हैं तो हमें हाइबरनेट को कर लेना है, ठीक है। हाइबरनेट, जब हम हाइबरनेट एक ओआरएम टूल है, तो जहां हम जेडीबीसी यूज कर रहे होते हैं, अगर आप थोड़ा सा एडवांस चीजों में जाते हो, फ्रेमवर्क्स में जाते हो, so nowadays companies are asking Hibernate. Even Hibernate को भी अब उतना ज्यादा नहीं करके, because वो स्प्रिंग बूट में बहुत कुछ आ गया है, राइट। तो इवन फिर भी आपको हाइबरनेट पढ़ना चाहिए। हाइबरनेट जब आपने पूरा कंप्लीट कर लिया, उसमें डीएओ डिजाइन पैटर्न्स वगैरह को आप थोड़ा सा फैक्ट्री डिजाइन पैटर्न्स को थोड़ा बढ़िया से आपने कर लिया, उससे ये आइडिया हो जाता है कि हम अपने प्रोजेक्ट के अंदर डेटा एक्सेस करने के लिए कहां पे क्या कैसे हाइबरनेट का यूज कर रहे हैं। So that will be means really a positive point for your resume. Now next one is you should have the good knowledge of Spring. I am not saying कि स्प्रिंग आपके इंटरव्यू में पूछा जाने वाला है, लेकिन अगर आपको स्प्रिंग अच्छे से आता है तो आपको स्प्रिंग बूट में काफी हेल्प मिलता है। अब सिंस स्प्रिंग या स्प्रिंग बूट की बात करें तो इसमें बहुत सारे मॉड्यूल्स हैं और बहुत बड़ा टॉपिक है, राइट। लेकिन फिर भी आपको टाइम देना चाहिए स्प्रिंग एंड स्प्रिंग बूट पे। जब ये एक बार आपका कंप्लीट हो जाता है, then go for the REST API. Not very tough, but हाँ, इससे ये है कि आपको एक एंड टू एंड सब कुछ काम करने आ जाएगा। अब अगर इतने तक की मैं बात करूं तो इसमें आपको सबसे जो एक इंपॉर्टेंट पोर्शन है, जो आपका इंटरव्यू में सबसे काम की चीज होगी, वो होगी Core Java plus Core Java के बाद आपका स्प्रिंग बूट। ये दोनों टॉपिक पे ही आपका मेनली इंटरव्यू चलने वाला है। जब इतना आपका कंप्लीट हो जाता है तो थोड़ा सा अब आप यूआई यूएक्स पे फोकस कर लीजिए। यूआई यूएक्स पे क्या हो गया आपके पास, जैसे फॉर एग्जांपल एचटीएमएल हो गया, सीएसएस हो गया, जावास्क्रिप्ट हो गया, रिएक्ट जेएस हो गया। इसका आप बेसिक नॉलेज रख लीजिए, जैसा कि मैंने ऑलरेडी बता रखा है। इतना कर लीजिए कि आपको काम करने में कोई प्रॉब्लम ना आए बहुत ज्यादा, ठीक है। और जब इतना हो गया तो अब आप कुछ टूल्स सीख लीजिए, राइट। जैसे टूल्स में क्या-क्या आपको सीख लेना है अच्छे से, मैवन हो गया। जब आप इतना कुछ पढ़ रहे होंगे तो मैवन ऑटोमेटिकली आप सीख जाएंगे सब कुछ, वो आपके बहुत सारे प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर देगा। जैसे एक बिल्ड टूल है ये, राइट। सो आपको काफी हेल्पफुल। आईडीज डेफिनेटली आपको आ जाएंगे, इक्लिप्स हो गया, इंटेलिजे हो गया, एंड ऐसे X Y Z number of, uh, IDEs हैं। Not to focus much on IDEs, but हाँ इतना थोड़ा सा आपको एक आइडिया हो जाना चाहिए, फेयर इनफ होना चाहिए। उसके बाद अब हम क्या बात है, वर्जनिंग टूल्स आप सीख लीजिए, जैसे गिटहब हो गया, गिट बैश हो गया, इन चीजों का आप ठीक ठाक नॉलेज रख लीजिए। और लास्टली पोस्टमैन को भी थोड़ा सा आप देख लीजिए, जिससे आपको रिज्यूमे में ऐड करने के लिए उस पर कुछ बात करने, कोई कुछ पूछे तो आपको वो समझ में आए कि क्या बात कर रहा है, कैसे पूछ रहा है। एट लास्ट आपको अजाइल स्क्रम के बारे में अगर थोड़ा नॉलेज हो जाता है, and when you are joining any company, तो बहुत छोटी-छोटी जो, आ, day to day working structure है वो सब आपको पता हो जाता है, एंड then आपके लिए काफी आसान हो जाता है काम करना, राइट। तो इतना सब कुछ आपको करना है। Full stack developer में मैंने क्या बोला था, एक लास्ट वाला कि आपको यूआई यूएक्स का भी बहुत अच्छा नॉलेज हो जाए, बैकएंड का भी बहुत अच्छा नॉलेज हो, मीन सर्वर साइड टेक्नोलॉजीज का भी बहुत अच्छा नॉलेज हो जाए, तो वो कैसे बनना है? जब आप एक बार इतना जो मैंने बताया इसको अच्छे से पढ़ के आप जॉब ले लीजिए, 10 से 15 लाख के पैकेज के आप ऊपर प्लेस्ड हो जाइए, आपके अंदर भी एक कॉन्फिडेंस आएगा, एंड आप अपने ऑफिस के अंदर एक आध साल जब आप काम करेंगे, धीरे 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 आप काम करेंगे, तो आपको रियल टाइम यूज केसेस भी समझ में आएंगे, and then slowly slowly you can become a pro in Java full stack development. तो वो आपके लिए फिर एक राइट लर्निंग पाथ होगा। तो मैं इस वीडियो को एट the end पूरा समराइज कर देता हूं कि क्या-क्या आपको बेसिकली पढ़ना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, जैसे डेटाबेस के अंदर MySQL and Oracle आपको थोड़ा अच्छे से कर लेना चाहिए as an full stack developer, जो कि 2 से 3 वीक का आप टाइम देना चाहिए, राइट। Core Java में मैंने ऑलरेडी बता रखा है कि क्या-क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, तो आप उसको भी बहुत अच्छे से पढ़िए, because interview में 60 to 70% role core Java is going to play. फिर आप JDBC कर लीजिए, सर्वलेट कर लीजिए, JSP कर लीजिए, राइट। फ्रेमवर्क्स के अंदर आप हाइबरनेट कर लो, स्प्रिंग कर लो, स्प्रिंग बूट का एक ठीक ठाक आइडिया रख लो, because Spring Boot and Core Java के ऊपर आपका इंटरव्यू ज्यादातर बेस्ड होने वाला है, राइट। यूआई यूएक्स के अंदर आप HTML कर लीजिए, CSS कर लीजिए, जावास्क्रिप्ट कर लीजिए, रिएक्ट जेएस कर लीजिए। एक I am not saying कि आप एकदम इसमें मास्टरी कर लो, बट एक बेसिक नॉलेज रख लो जिससे आपका काम चल जाए। एंड then tools के बारे में थोड़ा अच्छे से आप नॉलेज रख लीजिए, जैसे इक्लिप्स हो गया, आपका गिटहब हो गया, गिट बैश हो गया, मैवन हो गया, पोस्टमैन हो गया, अजाइल स्क्रम का थोड़ा नॉलेज रख लीजिए, जिससे आपको काम करने में बहुत आसानी होगी। और इजीली अगर आप इन सारी चीजों को प्रिपेयर करके आप इंटरव्यू के लिए जाते हैं, सो I say कि within a month you'd be having 5 to 6 offer letters and इसमें कोई डाउट नहीं रहेगा। After preparation, once everything you have completed and then when you are going for interview, तो एक महीना जब आप इंटरव्यू देते हैं, 1 मंथ का आप इंटरव्यू टाइम देते हैं, तो उसमें बहुत अच्छे से आपका जॉब हो जाता है एंड परफेक्टली आप सारी चीजों को एकदम मतलब like a pro you can do it and उसमें कोई डाउट ही नहीं है। और अगर इन सारी चीजों को करने में, मतलब जो जितनी list of technology and framework मैंने बात की, अगर इसको करने में आपको 7 टू 8 मंथ्स का टाइम लगता है तो आपको I think देना चाहिए। अगर 7 टू 8 मंथ्स से थोड़ा ज्यादा टाइम भी लगता है आपको, let's say 9 months लेना है, तो वो भी फेयर इनफ है, आपको देना चाहिए, because कि इसी के बेसिस पे आप अगला एटलीस्ट 10 इयर्स जॉब करने वाले हैं और आप एक हैंडसम अमाउंट ऑफ पैकेज लेने वाले हैं। तो टाइम के बारे में ज्यादा नहीं सोचने का, आप सबसे पहले अपने लर्निंग पाथ को कंप्लीट करिए और once the learning path is completed everything will be easy for you to do that. आपको मेरी वीडियो कैसी लगी, आप लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने थॉट्स कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए, because that motivates me a lot, right. और आपके क्वेश्चन से अपने को बहुत कुछ समझ में आता है कि और क्या अपने को वीडियो बनाना चाहिए और कैसे बनाना चाहिए। Thank you very much.